जोरखन में पंचायद चुनाव जैसे जैसे नज़दीक आते जा रहे हैं वैसे वैसे मुख्या प्रत्यासी पंचायद भावन की चाबी लेने के लिए ब्याकुल होते जा रहे हैं ये हम नहीं पलगे सबो के दिलो के अजीज एवं समाज सेवी सा 11 कुन प्रकंट अंत्रगत पंच मुहली पंचायद की मुख्य प्रत्यासी जग्दी स्तिवारी का कहना है उन्होंने ये भी बताया कि मेरे द्वारा करोना काल में निस्वार्थ भाव से किये गए कारियों को देखते हुए जनता हमें पंचायद भावन का चाबी देने को ततपर है मेरे देखा देखी समाज में एक से एक समाद सेवी अपने पंचायत के भवन का चावी लेने के लिए मैदान में उतर रहे हैं जिसे पंचायत के जनता जनारदन नकार चुकी है 11 कुन प्रखन के अंतरगत पंच मोहाले पंचायत में पहले मुख्या से आकरोज से जनता इतनी नाखुस है कि इस बार जनता खुद हमें नया चहरा चुना नया चहरा को देख जनता इस बार ठान लिया जो करूँगा काल में जनता के साथ था उसी को इस बार पंचेर भवन में चावी देने को तैयार है अब देखना ये बड़ा दिल्चस्प होगा कि इस बार समाज सेवी के रूप में जग्दी स्केवारी को चुनकर और कितने मतों से इस बार वोट देकर विजय बनाते हैं यहां पानी के समस्या बहुत है रोड नली गली सब एक्टम खराब हो चुका है कोई देखने वाला नहीं है पहले के जो मुख्या लुख्था कोई काम नहीं किया और हमरा यही कहना है कि जब मुख्या बनता है अदमी तो विकास करना चाहिए वो नहीं हुआ और जोगी रासन मिलता है सरकारी उसमें भी घोटाला करता है लोग बहुत आदमी को रासन मिलता नहीं है और और क्या बोले आप से बहुत तर्स आता है दिल में कि यह इलाका में कोई काम नहीं है कि यहां पर जोगी सरकारी जोजना है कोई जोजना लागू नहीं हुआ अभी तक बहुत से बिर्धा बिकलांग और विदवा पेंसन किसी को नहीं मिलता है बहुत रियर अदमी को मिला है जो चाहिए था वो नहीं हो पाया और फानी का इतना किलत है यहां बुड़िया है उसमें नहाने जाता है अदमी और डूब डूब के कितना अदमी मर भी गिया है पानी का सुधार करेंगे जदी हम जीद गए तो और एक बात बता रहा हूं आपको यहां के जनता हमको खड़ा किया है हम अपने से नहीं लड़े है राजनिति करने का कोई सोख नहीं था ल है क्या नाम हूँ अपका जगदिष्टिवारी है क्या चिन में अपका चुनाव चिन में है तो जनता से ही पोलना चाहते हैं कि आपका पंचायत में हम लड़ रहे हैं आप लोग अशिरवाद दीजिए हमको जिताईए आप लोग को जितना भी अर्मान है हम पूरा करेंगे कर्मान संख्या एक पर मोहर लगाएं आएं सेव छाप में एक नमर में मोहर लगा करके विजही बनाएगे